हाउखे तो आद हुम देखेंगे टा उब केमिकल रिएक्षिंग यरह पहले टाइपसब चिंजिस और इसके बार आई इसमाति ही नंबर वान पर आता है मेरे पास कंबिनेशन रियों कंबिनेशन कोशेटि हैं रिएक्षिंग जैसे यहां पे नाम सी पता आपस करेंगे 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 ऑपस cents घंगटे हैं मेरा पास भी सबस्टांस बनता आपाना समय जूर जाते आम इसका definition पर लिखे लेते हैं आपे, in this reaction, combination reaction क्या होता है, in this reaction, two or more substances, more substances combined to give a single substance. सबस्टांस, यहां पर क्या होगा, यहां तो दो होंगे, यहां पर तीन भी हो सकते हैं, जैसे a लिए, plus b लिए, plus c लिए, combine करने के बाद हम को एक क्या मिलेगा, a, b, c का एक new substance मिलेगा, तो यहां पर two or more substances, यहां तो दो हो सकते हैं, more than two substance हो सकते हैं, इधर मेरे पास क्या है, original substance है, original substance है, और यहां मेरे पास new substance, new substance, जिसको हम क्या बोलते हैं, product बोलते हैं, product बोलते हैं, और जो initially लेते हैं, chemical reaction में, जो participate करते हैं, वो substance का हम लोग क्या बोलते हैं, इधर reactant लेते हैं, okay, example लेते हैं, जैसे मेरे पास example हो गया, C plus O2, carbon और oxygen gas combine करके, हमको देगा, CO2, एक single substance बन रहा है, मेरे पास, यह solid form में था, यह मेरे पास gaseous form में था, आगे यह gaseous form में, हम हमेसा हम substance का physical state सोने करेंगे, बस यहां पे दिखा दिये, okay, तो अशकी बाद और example ले सकते हैं, जैसे हम लिए, carbon monoxide gas CO plus O2, हमको दे रहा है, CO2, एक new substance बन के आ रहा है, यह दो substance लिए हमने initially, हम आपस कंबाइं करके, एक new substance दे रहा है, यह आपे तिन substance हो सकते हैं, यह मोर दें 3 भी हो सकते हैं, two or more substance combine करके, एक single product देंगे, to give a single product, single substance, फिर हम एक्जामपल ले सकते हैं, जैसे NH3 plus, sorry, NH3 और HCl gas reaction करके, हमको देंगे, NH4 और CL, ammonium chloride, इस टाइस से हमारे पास, two या फिर मोर दें two substance combine करके, एक single product देंगे, तर क्या बन रहा है, single product बन रहा है, single product बन रहा है, मेरे पास, product, तो अच्छा, यहां पर देखेंगे, यहां मेरे पास carbon जो है, अपना elemental form में है, element के रूप में प्रेजेंट है, यहां पे, मेर पास, यह element हो गया, oxygen यहां पर elemental form में है, element हो गया, element, element combine करके, हम को क्या दे रहे है, compound, CO2 compound, element क्या होता, element वो ऐसा substance होता है, जिसका smallest particle होता है, वो atom होता है, यहां आप लिग दे, element में क्या होता है, smallest particle जो होता है, particle, वो मेरे पास, atoms होते है, और compound क्या होता है, compound मेरे पास, इसका smallest particle क्या होता है, smallest particle है, smallest unit बोल दे, मेरे पास होता है, unit हो गया, वो मेरे पास molecule के form में होते है, molecule के form में होते है, तो यहां पर टूटू इलिमेंट्स कम्बाइंट गर क्या दरें कम पाउड़ रहा है यहां पर कमपाउंड जान लविए इसका जो क्या जो इसमील्ट यहां पर कार्बन और ओक्सिजन के एंटम आपसों कमबाइंगा मॉलक्यल फोंबना है मालक सी योटू में क्या है मैरे पा है मेरे पास आगे लेthers compound आ Dlatego C मेरें पास कंपाउंड है ओक्रणी क्या और हम को कैया दिया सचो डो अगए मेरे फर घचो पर में यह मेरे पास यह कंपाउंड़ न यह यह ऑम अमोनिया गैस क्पथ लिए मैसे आगे नीए सञे कंपाउंड और हमार में एक कंपाउंड दे रहा है कंपाउंड कवेसिकली जहां तो नीजर्समार करेंगे टू और इलिमेंटS कजीए कंबैने एलिमेंट चलिए टोल्म हो सकता है एलिमेंट कंपाउंड कंचिंट्स एप compound compound combination हो सकता है और हमको क्या देंगे compound देंगे जो रियल प्रोड़क्ट में जो फाइनल प्रोड़क्ट बनेगा वो compound form में आगा तो हम और एक पॉइंट लिख सकते हैं कि कि रियक्टेंट जो है रियक्टेंट इन प्रोड़क्ट बनेगा बट्रोड़क्ट फोर्म्ड प्रोड़क्ट विल भी और भी एक कमपाउंड जो प्रोड क्रोड में मेरे पास सुब्स्टांस बनेगा वह मैरे पास क्या परणेगा कंपाउंड ही बनेगा इसर ब्ले हम Amendment उले कंपाउंड उले में वेले अपर Comankind यफ graffiti sud ineunivers बंगा हो मेरे पास वो compound from compound भी बनके आएगा तो यह था हमारे पास combination reaction तो हम आगे second reaction पर जाते है वो है मैरे पास decomposition reaction decomposition reaction तो यह नाम से पता चल रहा है कि decompose होना and decomposition means breaking breaking up अब सबसान चलेंगे it will break up, मतलब वो break कर जाएगा अच्छा इसको हम बोल दें कि हमें breaking up हो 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 है टूट है सबस्टांस कोई सबस्टांस रहे हैं वो टूट के simple substance बनाएगे तो हम इसको बोलेंगे opposite of combination reaction तो यह opposite of opposite of combination reaction combination reaction का just opposite है combination reaction combination में क्या हो रहा था मेरे पास A और B combine करके more A और B के लागए कोई और सबस्टांस हो सकता है combine करके A B बना रहे थे decomposition में क्या होता है A B substance मेरे पास होगा compound होगा जो decompose करने के बाद breaking करने के बाद simple substance A B में तूट जाएगा यहांप क्या बनेगा मेरे पास simple substance simpler substances simpler substances में break कर जाएगा और यह दोनों आपस मेरी combine करके यह substance बढ़ाना नहीं चाहिए हमको यह reverse back यह combine करके यह नहीं बनना चाहिए ओके तो इसमें हम इसका definition लिखते हैं it is a reaction it is a reaction in which a substance a substance substance क्या मेरे पास compound form में लेंगे substance क्या होगा compound form में होगा compound होगा substance जिसके smallest particle क्या होगे molecule होगे in which a substance breaks up breaks up into two or more than two two simpler substances simpler substances substances when given some amount of energy फिर इसमें हम add कर सकते हैं when some energy is given to it अच्या एक बात यहाँ पर जब bond का formation होगा यहाँ पर क्या हो रहा है bond का formation हो रहा है तो यहाँ पर जब होगा हमको यहाँ इनर्जी देना पड़ता है bond तोड़ने के लिए क्या करना पड़ता है energy energy देना पड़ता है इनर्जी देना पड़ता है स्टांस ब्रेक्स आप टूट जाता है into two than two substance में चूट जाएंगे when some energy is given to it जब उसको कुछ amount में energy देंगे bond तोड़ने के लिए हमको energy चाहिए होगा okay example लेते हैं यहाँ पर जैसे मेरे पास example है हम लिए HGO यह मेरे पास था solid form में HGO क्या है compound है Mercuric Oxide जब कुछ इसको heat दिए है यह triangle मतलब डेल्टा बोल्ट ने इसको इसका मतलब heat का symbol मतलब reaction में heat दिया जा रहा है तो ब्रेक किया HG mercury में liquid form में plus O2 gas अगे यह liquid form में तो मेरे पास क्या है element बनके आ रहा है element बनके आ रहा है या अगे यह elemental form में आ रहा है अच्छा अब बात आते हैं यहां पे हम एक्जामपल लिए हैं calcium carbonate का CA CO3 calcium carbonate इसको heat दियें okay heat दिये तो यह break कर गया CAO calcium oxide में plus CO2 carbon dioxide gas में यहां क्या है मेरे पास compound है compound है compound क्या होता है इसके smallest trimit होता है है वह molecule होता है यहांपे calcium carbonate में CA CO3 calcium carbonate oxygen का combined form होता है यहांपे जो smallest unit होगा वह molecule की form में होगा जबकि यहांपे क्या बन रहा है element यहां मेरे पास compound बन रहा है मेरे पास यहां अगें compound बन रहा है ओके यहांपे और एक यह आदू एक्जामपल लेते हैं जैसे है अगे एच्टू ओ वाटर को यह लिक्विड फों में था मेरे पास इसको energy दियें यहांपे energy है बहुत टैप कर दे सकते हैं हीट energy दियें यहांपे हम heat energy दियें ट्रेंगल से मतलब heat energy आगे यहांपे आदिंगे electric energy देंगे electric energy देंगे है विदाइंगे तो यह ब्रेक करेगा है एसस्टू गैसमें एस्टू गैसमें जी मतलब कि सब्सक्षिछ में और टू गैस में है अबर पास two substance बनके आ रहे है और शींपल सब्सक्षांस बाइब रहे सिंपलर सबस्टांस इसका मोग आगें अनाधर फों में ब्रेक अप नहीं कर सकते हैं यहां पर और जोड़ सकते हैं कि प्रोवाइड़ और द्सिंपलर सबस्तांस मस्ट नौट्री कंबाइशन, remain to give दी उरीजिनल क्या होता है कि षजम से अ जटेंगे फिर अ का सिंपल सबस्टांस ब्रेक कर जाएगा और sini क्या अब तो फर्धर रूब रेक Adaptive नहीं हो सकता है जब कि रहें जो सिंपल सबस्टांस सबस्टांस बनेंगे वह आपस में रिकम्बाइन करके और जिनल सबस्टांस बनाने नहीं चाहिए यह करेटेरिया है इसको के लिए अच्छा और एक्जांपल लेते हैं जिस हम लिए एफी एसो फॉर का क्रिस्टल लिए फेरस सल्फेट का तो इसको हीट दिये यह बेरे किया आमको एक हुआ को है कि फ्योर 3 फेरी ओक्सइट में प्लस ऑसो टू सल फ्र डायोकसाइड प्लस ऑस होत्री च्पर ट्रायोक्साइड ध्याब रद्ल erst रिस बना सकता है और अजय्याकर संबश्टन्स बना के ना काुए है तो यहाब है कंपाउण लिए है सिया अर्मेर पास कंपाउंट बन रहा है तीनों कितीनों कंपाउंड हैं कंपाउंड इन फ्याई नींग कंपाउंड बंगा रहा हैं मैं इसम्थ नोब रीच किए इसको हम क्या हीट किये तो हम को क्या आया है हमको कर दिया है अति नलmor टू प्लस ॉक्स हम क्या लिए यहां वे कंपाउंड लिए लंग प्लब कंपाउंड है। तो मेरे पास सी कंपॉंड बनन धांत जा आया देना ऐसले मतलब कि इल enact साध़ा सबस्टांस बन कर आ रहा है सिम्वर सबस्टांस बन के आ रहा है सिंपलर सब्स्टांस This product में product में का arrib अधिन सबस्टांस ले ले हैं है कि यहां पे इनर्जी फ्लाइ किए आ सब्सक्रांस दो लिए हमें आपा है सो सीट अब इस अबस तस लिये ैं है रियक्टेंट साइड में की रूप में हम मेरे पास क्या है सब सब्सक्राइबиваем कर दो में हम यहां बोल सकते हैं कि की ह्यांत & बब एफ रीमपांड होगााचि SG बन रहा है कमपांड सम०्स और बन रहा है, element plus compound बन रहा है, तो हम लिखेंगे product जो है मेरे पास compound या फिर element कोई भी फो में हो सकता है, तो product can be an element an element or a compound, compound, okay तो simpler substance बन क्या हैगा, जो decomposition होने के बाद सबस्टांस में ब्रेक करेगा, जिन सबस्टांस में सिंपल सबस्टांस में वह मेरे पास या तो elemental फोम में हो सकते हैं तो अच्छा यहाँ पर हम हमें क्या लिए हम calcium carbonate लिए हीट किये हैं अब हीट किये नर्दी जो है heat के फोम में है ब्रेक कर गया स्टांस में ब्रेक क्या है यहाँ पर हीट के फोम में दे रहे हैं जिस डिकमपोजिशन रिएक्शन में एनर्जी जो है इस गिवन इन दा फोम फोम हीट हीट के फोम में एनर्जी सप्लाई किया जा रहा है तो ऐसे डिकमपोजिशन को हम बोलते हैं थार्मल डिकमपोजिशन रिएक्शन नहां पे थार्मल मतलब हीट तेंपरेचर यहाँ पे जो है दा एनर्जी गीवन टूदा केमिकल अब सेकेंड हम देखते हैं नमर्वन हो गया फर्स टाइप हो गया इसको लाइट एनर्जी किसका लाइट सब्सक्राइट का सब्सक्राइट एनर्जी यहाँ पे इसको लोग एच मू लिख सकते हैं ऐसे स्वेट का सेम्बल है एच मू तो यह ब्रेक करगा एजी प्लस चील टू यहाँ वाइट पीपीटी रहता है यह वाइट पावड़र पीपीटी रहता है वाइट पीपीटी रहता है मेरे पास सनलाइट के एनर्जी दिये हैं इसको तो क्या बना एजी और सील टू यहाँ पे एनर्जी जो है किसक apply to the reaction is in the form of sunlight, after light energy, so, ऐसे reaction हम बोलते हैं, photolysis और photochemical decomposition, photochemical decomposition reaction, decomposition reaction, okay, अब थर्ड टाइप का, photolysis, photo मतलब light और लिसस मतलब तूटना, break कर जाना, आप इसका हम बोलेंगे, photochemical decomposition reaction, okay, थर्ड टाइप का, मेरे पास H2 है, liquid form में, इसका हम क्या कियें, हमें electric current दिये, electric current, यह क्या किया, H2 hydrogen gas में break कर गया, H2 gas में break कर गया, और O2 gas में break कर दिया, तो आप energy जो दिये, energy supplied, energy किसके form में है, electric energy, current pass कि है, electric energy के form में है, तो ऐसे reaction को बोलते हैं हम लोग, electrolysis, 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 electrolysis मतलब electric current, electrolysis मतलब break कर जाना, मतलब electric current का energy supply करेंगे, तो वो substance break कर जाएगा, ओके, तो हम यहाँ पर आपर एक पॉइंट लिग दे, है, यहाँ पर, decomposition reaction में, in decomposition reaction, the energy supplied, energy, given, यह supplied, to the reactant, वो क्या क्या हो सकते हैं, can be, number one, heat energy, और इस reaction को बोलेंगे, हम लोग, thermal decomposition, second हो सकते है, light energy, light energy, और इस decomposition को हम बोलेंगे, photochemical decomposition, आपर photolysis, third हो सकता है, electro, electric energy, electric energy and this reaction will be called as electrolysis, okay, so now, we proceed towards next types of reaction, बहुँ सार example हो सकते हैं, जैसे की, हम एक्जामपल ले सकते हैं, PB, NO3, lead, nitrate, यह breaker का heat देने पर, PBO, lead oxide, plus NO2, nitrogen dioxide, यह मेर पास, plus brown color का, red is brown color का, gas निकलता है, plus O2, यह भी मेर पास, decomposition है, कौन सा decomposition, thermal decomposition, क्योंकि एनर्जी जो यूज हो रहा है, वो heat energy के form में, यूज हो रहा है, जो एनर्जी यहांवे, कौन सा form है, heat energy के form में है, तो lead nitrate, cambrick कर रहा है, blade oxide में, NO2 में, O2 में, ओके, तो आगे बढ़ते हैं, next reaction पर, तो हमारे जो next step का reaction है, वो है मेरे पास, displacement reaction, displacement reaction, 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 okay, जैसा कि अभी तो कितना type of reaction देखे थे, उसमें उसका name से ही पता चल रहा था, तो यहां भी name से हम लोग निकाल सकते हैं, कि displace कर जाएगा, क्या करेगा, displacement हो का substance का, displacement of substance, substance, okay, मांगे चले हैं, यहां पर कोई substance लिये, हम A, B, compound लिये, और इसका reaction हम कराएं, C के साथ में, यह का करेगा, C जो है, इन दोनों में से किसी A को यहां से हटा देगा, displace कर देगा, और खुद जाके यहां पर combine कर लेगा, मंगे यहां पर B से, B को यहां से replace, displace कर दिया, और यह एक साथ को combine कर लिया, हम को क्या मिल लेगा, A और C का combination मिल लेगा, plus B मिल लेगा, हम क्या बोलेंगे, C जो है, यहां से substance को displace कर दिया, अब बात आती है कि कौन substance, यहां पर C जो है, B को displace करेगा या फिर नहीं करेगा, तो बात आती है, कि जो substance displace करेगा, वह जिस substance को displace करेगा, उससे more active होना चाहिए, अब वह इस substance में से, AB में से, जो नया substance होगा, जो second substance होगा, वह AB में से जो weak, weak power कहाँ हो, weak reactive होगा, उसको less reactive होगा, सबस्टांस से, उसको इस substance remove कर देगा, तो हम example लेते हैं जैसे की C U SO4 का, C U SO4, correction कराएं, iron के सांथ, F E, तो यहां पर क्या होगा मेरे पास यहां पर होगा मेरे पास यह बंड कि आता है मेरे पास फेरस सल्फेट एफ एस फॉर प्लस सी यू आरन जो है कोपर सॉल्फेट का सोलीशन में से कोपर में क्या है मेरे पास से यू प्लस टू के आयन थे के सोलिशन था मैं पास एकवस्ट सब्सक्त के फॉम में था और यह सो क्या चुल किया और यहां से रिमुव कर दिया और मेरे पास नहीं पर पेफ़ेस आप फिएसे फ्फॉर और सुयू बनता है यह मैं पास आगेन एकवस्ट फोम में है और यह मैं पास शोलिड फोम में है एक पीटी बनता है नीचे बेट जाता है ओके अच्छा इसकाम लोग आप क्या करेंगे एफ़ेस फोर को को कि हम जो है, होता ही नहीं है यह की हो नहीं होता है तो इसके लिए हम देखेंगे आपकर बले इसका diffalar लगते है in this reaction in this reaction a more active more active the more powerful more active more reactive more reactive substance turns displaces displaces the less active substance from its aqueous solution aqueous solution मतलब जो सबस्टांस लेंगे वो वाटर में डिजल्व करके solution मनाया क्या करता है आयरन जो है कोपर से मोर एक्टिव है मोर डीप्टीव में एक्टिव है मोर एक्टिव मेतल यह एक्टिव डीप्र को इस सोलीयू से डिश्प्लेप्लेस करते रिमूब करता है रोखूद अपना उसका जगा अक्य toast लएक आदिक दिल्ति रिक्टीव है यह इसको डिस्प्लैश नहीं कर सकता है और यह इसको जो है New प्रोड़क्त सबस्टांस इंगा है इसे नहीं होता ही यह तो यह स्योज़िशन मैं से आरण को को डिस्प्लैश निंगर सकता है कि hebben आपर यापन सी यू सफोर रिसंगयद करता है आ आथ में और हमको देता है Fe SO4 का solution plus Cu और example लेते हैं हम लिए Cu Cl2 copper chloride plus PB layered series कराएं हमको यह दिया पीबी Cl2 plus Cu अच्छा इससे आगे है जैसे मेरे पास यहां पे पीबी जो है Cu Cl2 का एकोस solution में से यह जो है solid form में था मेरे पास solution में से क्या किया copper को displace कर दिया मतलब क्या हुआ पीबी जो है copper से more reactive है तो पीबी जो है मेरे पास copper से more reactive है कोई फिर आगे देखते हैं फिर मेरे पास आपर example लेते हैं जैसे एच General जो प्रेशन कराएं निकल तो यहां पर हम बता सकते हैं कि जिंक जो है सल्फूरिक एसिड डैल्यूट सल्फूरिक एसिड में से हड़्जन को डिस्प्लेस कर दिया मतलब जींक जो है कि वह एस टू से मौर रेक्टिव है इसका अलावे हैं एस टू एसस फॉर करता है है मेगनेशेम के साथ में अरें आजो सब्सक्राइब निकलता है है कि एटरोजंसे मोरेक्टीफ है हईड्रोज से मोरेक्टीफ है मेगनेूँ मुझरें एक्टीफ द Republicans हम अलीए सैसे हम हूं कर आइंग की साथ में हैं तो जो है इस टाइब से हमारे पास किया आ रहे है हमेरे पास क्या रहे है हमकर पास एक नहीं कर सकता है कि इसके पास है एक मेटल रियक्टिविटी सीरीज मतला मेटल डिक्टिविटी सीष एक्चूली होता क्या है कि मेटल जो है उसका कौन मेटल कितना रियक्टिव है उसके ओडर पे मेटल को एक सीरीज में रखा गया है डिक्रीजिंग ओडर पे उसको लोग बोलते हैं मेटल रियक्टिविटी कि स्यरीस प्रीक जो देखते ही हम लोग अशनर मैं है आपक मिलें क्या था अराइन जो है था तस्की दूर्य धीक्ति धर जो था परसे अधुझे टूर्य गट्रेख रेक्टिम था एंडि अग्ड ही अधू सेत उरह पें टमब सब्स्टांस इन से अधिक रियक्टिव हैं अभी हम देंगे हैं आपे मेटल कि रियक्टिविटी सीरीज रियक्टिविटी कि सीरीज है ओके तो यह क्या है मेटल का एक सीरीज होता है हम उसको लिग दे पाले है पोटेसियम सोडियम केल्सियम मेंगनेसियम एल्यूमिनियम जीन्क आयरन पीबी लेड हाइड्रोजन फिर कोपर हच जी गोल्ड एज यू पिटर हमार पास क्या है मैटल का एक सीरीज है मतलब मेटल जो है आपने रियक्टिविटी क रियक्टिव है कि इन पारफूल है किmost रियक्रेक्टिव कि फिलका बूरत घ्रिक्रियाइग सथर पना उसके ऑνच्या बारिप डिक रिक्रिसेंग ओंडर पे डिक metal को उसके reactivity के decreasing order पर अरेंज किया गिया है इस एक आगोश्र मेटल का रिएकश्री सिर्य यहां पर इधर उपरस नीची आने पर मेटल का रीक्टिविटीडिस हो रहा है मतल्लब मेटल जो है है इधर क्या है मेरे पास less reactive metal मिलेंगे एधर क्या मिलेगा है हमें हमको क्या मिलेगां न्ट क्तिया में तो नगने प्रम Leagrafic निद्एंग अग्यक्न आफ्मालोन चलते हैं तो हैंब चाहिए जोब्य चयोग कॉनेचे हड्वं से नीचे सब्स्टांस को डिस्प्रेश कर सकते हैं अग्रों होता के आया है कि कि उप्र उपर में करता है वह आपने से नीचे सब्सटांस को स्के सोलीसेट कर सकता है और कोपर को डिसcm काउट करें करना इस्ट असे कोपर के करके काउआं कि- बनने वाला था मेरे पास सी उस फॉर बंड नहीं रहा था क्योंकि और जो है यह बनता ही नहीं है कोप़र जो है निचे लाई कर रहा है रिटीवटी सीरीज में यहां पे और अरंग जो है उपर लाई कर रहा है तो लेस मेटल जो है more more reactive metal को displace नहीं कर सकता है अपर लिख दिया हम more reactive metal can displace the less active metal but less active metal cannot displace the more more active metal less active metal जो है more active metal को displace नहीं कर सकता है हम कुछ extra में add करते हैं आचा हम बता दें इस सीरीज है उसको याद करने का trick सिखा देते हैं trick इसके लिए मेरे पास है केदार नाथ केदार नाथ का माली आलू आलू जरा फीका पकाता है फिर इसके बाद हम बोलेंगे हाई कोट है आप का इसमें क्या है यह इसको लर्न करने का way केदार नाथ का माली आलू जरा फीका पकाता है हाई कोट है आपका किदार के से पोटेसियम एने सोडियम केल्सियम यह से से ऐलुमूनियम जे से जेड से जिंक एफी से आइराइन पी से प्लेड ह से हड्रोजन अगें हाई कोट हाई से एच से हड्रोजन कोई सो कर रहा है फिर यहां से अलग कर रहते हैं हाई कोट है आपका हाई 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 कोट सी यू कोट है चाइज से गोल्ड हजी आप अ ए पी आप से ए से अजी एय यूँ पि से पी प्लेटिनम तो यहां पर हम और एक एक अग्जामपल लेते हैं हुआ यहां पे लेते हैं हमने क्या देख़ा कि हम कोई डायलूट अचिड लिये आर इसका र हम liet acid लिएए हमेっ preciso साथ में टो हमो क्या मिलता है का मेटल का शोल्ट मिलता है सोल्टं और हमको मिलता है है। इस बाहर निकलता है। example वहाँ क्या देखा था, हम रेसआ हाये हैं, जिंक के साथ में में लिए Quin only Gin worm by친boom, निकलता है, हम देखाम में क्या था , style salt salt और H2 gas बाहर निकला जो बाहर निकलता है एरो साइन से उपर सो कर देंगे आए आर एक्जामपल लेते हैं हम जैसे H2SO4 प्लस mg विलगीब mg-SO4 प्लस hydrogen gas इतने ही एक्जामपल लेते हैं फिर और एक्जामपल लेते हैं H2SO4 odd प्लस c u तो एएडिक्शन होता ही नहीं होता ही नहीं है यह लिए वास कर लिते हैं तो यहां पर क्या हुआ जिंक जो है जिंक कहां पर र्योजन वस्कार तो जब टो युह सब मटि मेंटल से रीक्षण कराएंगे तो मॉर एक्टिव मेटल वह क्या है हम अम इसके फॉरमसंटRO मेर지는 सबस्क्राइब का मोर सबस्क्राइस być ने हट्रोजन के मोर एक्टिव मेटलunaOn देने वाला नहीं है जब कि यहाँ पर जो है हाँ नीचे लाई कर रहा है हमको यह नहीं दे रहा है तो मेरे पास जो फोर्स टैप कर जो रियक्शन है वो मेरे पास है डबल डिस्प्लेश्मेंट डिस्प्लेश्मेंट अपि रिस्प्लेश्मेंट अपि रिस्प्लेश्मेंट डबल डिकोंपोजिशन डबल डिकोंपोजिशन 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 शन रियक्शन यहाँ पर क्या होता Šाय कई देंगी कि एकर सब्सक्तान्स अंट माहिए ऐक वहले एक वेख स्पोर में वह उल्म क्या directors सीघ्व मेरे पास क्या हूता है मेरे पास क्या देंग छाए मैने स्विर्ण करते हैं जो क्या करते हैं अपना आएं का इंटरेंज करते हैं लोगा करेगा आए जो है बी औरव बी इसी बनाएगा तो यहां पर क्या हो रहा है दोनों सब्स्टांफ दोनों कमपाउंड आपने आयनों का इंटर्चेंज करेंगे एक्स्चेंज करेंगे इंटर उपायों एक्ष्च्चैंज है जों सब्सक्राइब करोऊं द्वादि हमको क्या दिया बी एसोफ दिया पलस हमको न सिईल दिया आजो दिडिलिएäll गन्ट किया है क्योंकि!!! ऑगे तो यहां पर बाल hemp कर दते हैं न फॉल्हकर मॉलेक्षील महीं मॡलिकलाइ टिविसंग ह 한데 wore TV對啊 यह दुनों को एक सोलीशन मिला अगेन सोलीशन मिला इसे मेरे पास और बेरियम सलफेट क्या है मेरे पास यह क्या है बेरियम सलफेट मेरे पास वाइट पीपीट के रिचुप में नीचे आ गया है पीपीटी मतलब इंसोलिबल सबस्टांस जो सोलिशन में डिजूल्ब नहीं कर रहा है वो नीचे लेयर पाके सेटल डाउन हो गया है इस्टेट से और एक्जामपल है मेरे पास जैसे है कि बीए से ल्टू प्लस एच्ट्व एसो फोर हमको क्या देगा अगें बीए एसो फोर बिरियम सलफेट का वाइट पीपीटी देगा वाइट पीपीटी देगा और हमको देगा एस्टी एल गैस है और इस बहुत एजामपल हो सकते हैं जैसे मेरे पास एजी देए नो थ्री एसका करांएं एने सीएल के साथ हों हमको क्या मिला एजीए ल का वाइट पीपीटी पीपीटी बनेगा इसके लावा हमको देगा इसका लाग हमको क्या दे रहा है एन एन अघ्री सोडियम नाइटरेट एन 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 ओ ट्री इस टैप से ओके फिर एक्जामपल लेते हैं हम फीद और बेस का एसी ड्लस बेस का को यह सीड लिये अर बेस से रिक्षं कराएं एन अच्छ बेस लिए हमको क्या दिया यहां पे एच है रिक्सन होता क्या है बेसिकली टू कंपाउंड्स का मर्म हां है कि इंतब्दिद तबीत है थीुआ सब्सक्ldigt बित हो श्कता है तू कंपाउंड्स कि इंतर्चेंज के इंतर्चेंज है मिया कि इंतर्चेंज का नियkum सब्स new substance new substance का formation करने के लिए आपने आइंस का interchange करते हैं अदला बदली करते हैं तू compounds interchange their ions in the solution अच्छा यह अपलेग दें to give any substance का आपलेग दें इन a solution two compounds in a solution solution में होना है two compounds in a solution interchange their ions अपना आइन का interchange करेंगे to give any substance अगना substance देंगा हमको ओके तो यहाँ पर यहाँ पर क्या लिए हम एसीडर बेस का रिक्षण कराएं तो हमको क्या मिला एच्ट्यो अपना आइन का interchange कर रहे हैं दोनों तो यह क्या है मेरे पास डबल displacement यहाँ पर डबलडी गॉंप्जिशंटन का एक्जामपल है यहाँ पर एसीड और बेस का रिक्षण होता है और हमको क्या मिलता है salt मिलता है salt मिलदा हमको और water मिलता है इस रिक्षण को हम बोलते हैं क्या बोलते हैं सब्सक्राइब हो रहा है इसके लावा जितना भी एक्जामपल में लिए हैं जैसी इन सब में एक्जामपल में तो क्या हो रहा है यहां पर पीपीटी का फोर्मेशन हो रहा है और जिस रिएक्शन में पीपीटी मतलब प्रिसिपिटेट इंसॉलिबल सबस्टांस यह क्या है म हम लोग बोलते हैं प्रिसिपिटेशन प्रिसिपिटेशन रियक्शन रियक्शन ओके इसके बैसिस पर हम लोग यहीं बोल सकते हैं कि डबल दिस्प्लेश्मेंट रियक्शन और डबल दिकॉम्पोजिशन रियक्शन can be of two types number one neutralization reaction in which the reaction is taking place between acid and base and second one is precipitation reaction in which there is the formation of precipitate precipitate takes place मतलब double displacement reaction में हमारे पास दो टाइप को सकते हैं पहला जो है acid base का रिक्शन करके हम लोग neutralization reaction को लाज सकते हैं second जो है PPT formation हो रहा है तो प्रिसिपिटेशन रिक्शन यहां पे कि अभड़ल डिक हो जिए न हो या इस्टाइप से हम पास ??oh स्टेप का हमारे पता सु कैनरे टो कैज़के न करने और में हो हला है ओके सो आधिए से टो मितना ही, Okay? So, see you, thank you.